हाय फ्रेंड्स, आप सभी का आपके अपने YouTube channel upscinfo24 में स्वागत है। तो दोस्तों, हम उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। फ्रेंड्स, ये जो वीडियो है पुनर्जागरण से संबंधित है। पुनर्जागरण में जितने क्वेश्चन बनते हैं उनको आप देखेंगे और ये जो क्वेश्चन लिया गया है ये लुसेंट से वन लाइनर क्वेश्चन है, तो आप पुनर्जागरण को आज इस वीडियो में पूरा देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन, पुनर्जागरण का प्रारंभ इटली के फ्लोरेंस नगर से माना जाता है। जो इटली मतलब फ्लोरेंस है नगर जो इटली में पड़ता है, वहीं से पुनर्जागरण का प्रारंभ माना जाता है। और एक क्वेश्चन पूछा जाता है कि पुनर्जागरण का आरंभ कहाँ से माना जाता है, तो आंसर हो जाएगा इटली से। और नगर अगर टप करेगा तो नगर पूछ लेगा, तो उसको याद रखिएगा। आगे क्वेश्चन है, इटली के महान कवि, इटली के महान कवि दांते को पुनर्जागरण का अग्रदूत माना जाता है। तो पुनर्जागरण का अग्रदूत किसे माना जाता है, तो वो दांते को माना जाता है। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, तो इटली के रहने वाले हैं, इसको याद रखिएगा। इनका जन्म जो है फ्लोरेंस नगर में हुआ था। जन्म भी फ्लोरेंस नगर में हुआ था और वहीं से पुनर्जागरण का जन्म भी हुआ है। तो दोनों चीज़ मिलते जुलते हैं। आगे देखते हैं, दांते ने प्राचीन लैटिन भाषा को छोड़कर तत्कालीन इटली की बोलचाल भाषा जिसका नाम है टस्कन में डिवाइन कॉमेडी नामक काव्य को लिखा है। तो लैटिन भाषा को छोड़कर टस्कन भाषा में डिवाइन कॉमेडी नामक पुस्तक की रचना की है दाते महोदय ने, तो इसको याद रखेगा। और इसमें क्या है, इसमें जो दाते ने स्वर्ग और नर्क की एक काल्पनिक यात्रा का वर्णन किया गया है। तो स्वर्ग और नर्क के जो काल्पनिक यात्रा है उसका वर्णन किया गया है, तो इसको आप याद रखिएगा। आगे है, अगला है, दाते के बाद पुनर्जागरण की भावना का जो प्रश्रय देने का जो दूसरा काम किया है वो किसने किया है, तो पेट्रार्क ने किया है, इसको याद रखिएगा। तो दाते के बाद दूसरा नंबर किसका आता है, पेट्रार्क का आता है, इसको याद रखिए। इनका जो कार्यकाल है वो आपका 1304 से 1367 तक है। पेट्रार्क को मानववाद का संस्थापक माना जाता है। तो पेट्रार्क को मानववाद का संस्थापक माना जाता है। ये क्वेश्चन बार-बार पूछा जाता है कि मानववाद का संस्थापक या श्रेय देना, देने वाले कौन है, तो वो है पेट्रार्क हैं, ये आपको याद रखिएगा। और ये कहाँ के निवासी हैं, तो ये भी इटली के निवासी हैं। तो क्वेश्चन आपका बनता है कि फ्लोरेंस नगर में पुनर्जागरण का आरंभ हुआ और कौन थे पुनर्जागरण के जो जन्मदाता बोले जाएंगे, तो दाते महोदय बोले जाएंगे, अग्रदूत वही बोले जाएंगे दाते। और उनकी पुस्तक का नाम है डिवाइन कॉमेडी है। और वो किस भाषा में है, तो टस्कन भाषा में, ये याद रखिएगा। उसमें वर्णन किसका किया गया है, तो स्वर्ग और नर्क का किया गया है, ये याद रखिएगा। और मानवतावाद का जनक किसे बोला जाता है, तो पेट्रार्क को बोला जाता है। और पेट्रार्क कहाँ के निवासी हैं, तो इटली के निवासी हैं, इतना याद रखिएगा।
आगे देखते हैं, इटालियन गद्य का जनक, इटालियन गद्य का जनक कहानीकार बोकेसियो को माना जाता है। तो बोकोसियो को जो है इटालियन गद्य का जनक माना जाता है, इसको भी याद रखिएगा। सब तथ्य आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना है कि लुसेंट है, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं, इसको ध्यान रखिएगा। और, और बिहार पीसीएस जो bpsc अभी एग्जाम लेगा उसमें भी ये सब मिलेगा। तो आगे है, कहानीकार बोकेसियो की डेमाकेरान प्रसिद्ध पुस्तक है। कहानीकार जो हैं बोकेसियो, उनकी पुस्तक का नाम क्या है? डेकामेरान नाम उनके पुस्तक का नाम है। तो बोकेसियो की पुस्तक का नाम क्या है? डेकामेरान नाम है। आगे चलते हैं, अगला है, आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक फ्लोरेंस निवासी मैकियावेली को माना जाता है। तो मैकियावेली को आधुनिक विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक माना जाता है। तो विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक किसे माना जाता है? तो मैकियावेली की। अब मैकियावेली की दो पुस्तकें हैं, उसको भी याद रखना है। तो मैकियावेली की प्रसिद्ध पुस्तक जो है द प्रिंस है, जो राज्य का एक नवीन चित्रण प्रस्तुत करती है। तो मैकियावेली की जो पुस्तक है वो कौन है, प्रसिद्ध पुस्तक क्या है? द प्रिंस है। दूसरी पुस्तक का नाम आप जरूर बताइएगा मैकियावेली का। दोस्तों मैकियावेली की जो पुस्तक है उसका जो प्रसिद्ध है सबसे पुस्तक वो है द प्रिंस, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, आधुनिक राजनीतिक जनक जो है दर्शन का जनक मैकियावेली को कहा जाता है। तो इनको क्या कहा जाता है? आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक भी मैकियावेली को कहा जाता है। तो मैकियावेली को विश्व का प्रथम राजनीतिक चिंतक माना जाता है और इन्हें आधुनिक राजनीतिक दर्शन का जनक भी मैकियावेली को माना जाता है। और उनकी पुस्तक का नाम क्या है? द प्रिंस है, इसको याद रखिएगा। आगे चलते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पुनर्जागरण की भावना की पूर्व अभिव्यक्ति इटली की तीन कलाकारों की कृतियों में मिलती है। तो वो कौन कौन कला है? लियानो, लियोनार्दो दा विंची है, माइकल एंजेल है और राफेल है। तो इनकी अब कृतियाँ भी देखने को आपको मिल जाएगी। अब लियोनार्दो दा विंची एक बहुप्रतिभा संपन्न व्यक्ति थे। लियोनार्दो दा विंची जो थे बहुत ही प्रतिभा संपन्न व्यक्ति थे। वह क्या थे? एक क्वेश्चन पूछा गया, अभी बार बार पूछा गया है। वह क्या थे? चित्रकार थे, मूर्तिकार थे, इंजीनियर थे, वैज्ञानिक थे, दार्शनिक थे, कवि थे और गायक थे। तो इसमें डॉक्टर पूछ देगा, डॉक्टर थे तो वो नहीं थे, ऐसे है। तो इसमें जो है उसको याद रखिएगा कि चित्रकार भी थे, मूर्तिकार थे, इंजीनियर थे, वैज्ञानिक थे, दार्शनिक थे, कवि थे और गायक थे। तो इस सब बातों को याद रखिएगा। टप करेगा तो यहीं से पूछेगा कि वह थे, एक शिक्षक थे, ऐसे कर कर पूछ देगा। तो आपका आंसर इसी में से कोई एक जो नहीं रहेगा वही होगा। तो इसमें आप छः जो छः से सात चीज़ें हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात जो है, उसके अलावा जो भी देगा वो आपका आंसर हो जाएगा। आगे चलते हैं दोस्तों, इन्हीं के बारे में बारे में Leonardo da Vinci the last supper और मोनालिसा नामक अमर चित्रों के रचयिता होने के कारण प्रसिद्ध हैं। तो लियोनार्दो द विंची के दो मतलब कृतियाँ हैं, उसमें द लास्ट सफ़र एक है और मोनालिसा उनकी प्रसिद्ध चित्र हैं, जिसके कारण वो विश्व प्रसिद्ध हुए हैं। तो दोनों याद रखिएगा, लास्ट सफ़र और इसके बाद मोनालिसा जो है किसकी कृति है, तो वो है लियोनार्दो द विंची की। आगे देखते हैं माइकल एंजेलो की, एंजेलो भी एक अद्भुत मूर्तिकार और चित्रकार थे। तो ये क्या थे? मूर्तिकार थे, चित्रकार थे माइकल एंजेलो। तो इसको याद रखिएगा। <clears throat> The last judgement, the fall of man Michael Angel की कृतियां हैं। दो इनकी भी कृतियां मुख्य रूप से जानी जाती हैं, उनमें जो है द लास्ट जजमेंट एवं the fall of man Michael Angel की कृतियां हैं। तो इसको भी याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, दोनों नोट कर लीजिएगा कि माइकल एंजल की जो कृतियां हैं उसमें लास्ट जजमेंट है और फॉल ऑफ मैन है, तो इसको भी याद रखिएगा। आगे चलते हैं फ्रेंड्स, सिस्तान के गिरजाघर की छत में माइकल एंजेलो के द्वारा ही चित्र बनाए गए हैं। तो पूछा जाएगा क्वेश्चन कि जो सिस्तान के गिरजाघर है उसमें किसने चित्र बनाया है या किसके द्वारा वहाँ पे चित्र बनाए गए हैं, तो वो आंसर हो जाएगा माइकल एंजेलो के द्वारा वहाँ पे चित्र बनाए गए हैं। तो माइकल एंजेलो के द्वारा जो एक प्रसिद्ध चित्र बनाया गया है वह सिस्तान के गिरजाघर में बनाया गया है, ऐसा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अब राफेल के बारे में आ जा रहा है। राफेल भी इटली का एक चित्रकार था। राफेल क्या थे? एक चित्रकार थे। इसकी सर्वश्रेष्ठ कृति जीसस क्राइस्ट की माता मोडोना का चित्र है। मोडोना का चित्र किसने बनाया है? तो वो है राफेल ने बनाया है। राफेल कहाँ के निवासी हैं? तो आपका आंसर हो जाएगा इटली के। और ये क्या है? चित्रकार हैं। और इनकी सर्वश्रेष्ठ कृति क्या है? जीसस क्राइस्ट की माता मेडोना का चित्र इन्होंने बनाया है, ये इनकी प्रमुख कृति है। आगे है पुनर्जा पुनर्काल में पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियोटो को माना जाता है। तो पुनर्जागरण काल में ये क्वेश्चन है, पुनर्जागरण काल में चित्रकला का जनक जियोटो को माना जाता है, इसको याद रखिएगा। तो पुनर्जागरण काल में जो है चित्रकला का जनक किसे माना जाता है? तो जियोटो आपका आंसर हो जाएगा। पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार इंग्लैंड का फ्रांसीसी बेकन था। तो पुनर्जागरण काल का सर्वश्रेष्ठ निबंधकार कौन था? तो वो थे फ्रांसीसी बेकन थे। और फ्रांसीसी बेकन कहाँ के थे? तो आंसर हो जाएगा इंग्लैंड के थे।
आगे चलते हैं, अगला है हाईलैंड के इरासमस ने अपनी पुस्तक द प्रेज ऑफ फॉली में व्यंग ढंग से पादरियों के अनैतिक जीवन एवं ईसाई धर्म की कुरीतियों पर प्रहार किया है। तो किन, कि, किन्होंने जो है अनैतिक पादरियों के अनैतिक जीवन और ईसाई धर्म के कुरीतियों पर प्रहार किया है? तो वो हैं इरासस, इरासमसस ने, जो उनकी पुस्तक है द फ्रेज ऑफ फॉली में इस चीज़ की उन्होंने व्यंग किया है, मतलब उनकी आलोचना की है। तो इस पुस्तक को याद रखिएगा, the phrase, the praise of folly, the praise of folly किसकी पुस्तक है? तो आंसर हो जाएगा इरासमस की, इरासमस की। और ये कहाँ के रहने वाले हैं? तो हॉलैंड के रहने वाले हैं। और द प्रेज ऑफ फॉली में किस चीज़ का वर्णन किया गया है? तो इन्होंने व्यंग किया है व्यंग्यात्मक ढंग से जो पादरी के अनैतिक जीवन है और ईसाई धर्म में जो कुरीतियाँ व्याप्त हैं उसका उन्होंने पुरजोर विरोध किया है या व्यंग किया है, कटाक्ष किया है, ये याद रखिएगा। आगे चलते हैं, इंग्लैंड के, इंग्लैंड के लेखक टॉमस मूर ने अपनी पुस्तक यूटोपिया में आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया। अभी आप बिहार अगर सेट का पेपर देखेंगे जो अभी पीजीटी हिस्ट्री की हुई है, तो वहाँ पे एक क्वेश्चन दो बार पूछा गया है, आप देखिएगा तो उसमें दो बार एक क्वेश्चन आया है कि यूटोपिया किसकी पुस्तक है, तो टॉमस मूर की है। और एक बार इसके बाद और कहीं पूछा है मिलान करने से संबंधित, तो ये दो बार इसी से संबंधित क्वेश्चन आया है। तो इंग्लैंड के जो लेखक हैं उनका नाम है टॉमस मूर और उन्होंने एक पुस्तक लिखी है जिसका नाम है यूटोपिया। और यूटोपिया में क्या किया गया है, तो आदर्श समाज का चित्र प्रस्तुत किया गया है। यूटोपिया में क्या किया गया है, एक आदर्श समाज कैसा होना चाहिए उसका चित्र प्रस्तुत किया गया है टॉमस मूर के द्वारा। आगे है मार्टिन लूथर ने, मार्टिन लूथर ने जर्मन भाषा में बाइबिल का अनुवाद प्रस्तुत किया है। ये सब पुनर्जागरण काल में हो रहे हैं, इसीलिए तो पुनर्जागरण काल आ रहा है। और पुनर्जागरण काल का मतलब होता है कि नए युग का उदय, ठीक है, पुनः से जागना, तो वही होता है। तो आगे मार्टिन लूथर ने जर्मन भाषा में बाइबिल का अनुवाद प्रस्तुत किया है। आगे है रोमियो एंड जूलियट किसकी कृति है, तो शेक्सपियर की अमर कृति है। तो जो शेक्सपियर की कृति अमर कृति है और शेक्सपियर रहने वाले कहाँ के हैं, तो इंग्लैंड के रहने वाले हैं। और इनकी जो कृति है, रचना जो है वो है रोमियो एंड जूलियट। एक कहा नाटक भी है, आप इसको जानते होंगे तो जानते होंगे। आगे चलते हैं, इंग्लैंड के रोजर बेकन को आधुनिक प्रयोगशाला विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है। तो इंग्लैंड के हैं रोजर बेकन को क्या माना जाता है, तो आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता माना जाता है। तो आधुनिक प्रयोगात्मक विज्ञान का जन्मदाता किसे माना जाता है, तो आंसर हो जाएगा रोजर बेकर को माना जाता है। और ये कहाँ के रहने वाले हैं, तो इंग्लैंड आपका आंसर हो जाएगा।
आगे पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र है। जो पृथ्वी है सौरमंडल का केंद्र है, इसका खंडन सर्वप्रथम पोलैंड निवासी कोपरनिकस ने किया था। किसने किया था? तो कोपरनिकस ने यह इस बात का खंडन किया था कि पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र है, जबकि कौन, कौन केंद्र है? तो सूर्य है सौरमंडल का के, वो। तो इसको याद रखिएगा कि सौरमंडल का जो पृथ्वी सौरमंडल का केंद्र है, इस खंड, इसका खंडन सर्वप्रथम किसने किया था? तो पोलैंड के निवासी कोपरनिकस थे या कोपरनिकस, याद रखिएगा। आगे अपना अगला क्वेश्चन है गैलीलियो। गैलीलियो का जो कार्यकाल है वो 1560 से 1642 में है। तो गैलीलियो ने भी कोपरनिकस के सिद्धांत का समर्थन किया है। तो पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि कोपरनिकस सिद्धांत का समर्थन किसने किया है, तो ऑप्शन में दे देगा, उसमें गैलीलियो भी रहेगा, तो आपका गैलीलियो आंसर हो जाएगा। आगे देखते हैं, जर्मनी के प्रसिद्ध वैज्ञानिक केपा या केपलर ने गणित की सहायता से बतलाया कि ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार घूमते हैं। तो ग्रह सूर्य के चारों ओर किस प्रकार घूमते हैं, ये किसने बतलाया था? तो ये बताए थे जर्मनी के प्रसिद्ध वैज्ञानिक केपला या केपर केपलर ने बताया था, इसको याद रखिएगा। आगे न्यूटन से संबंधित क्वेश्चन बनेगा कि गुरुत्वाकर्षण के नियम का पता किसने लगाया था? तो वो न्यूटन लगाए थे, ये तो सभी को मालूम है। न्यूटन ने तीन गति के तीन नियम भी दिए हैं, गति के तीन नियम। आगे चलते हैं, धर्म सुधार आंदोलन शुरुआत सोलहवीं शताब्दी में हुई थी। तो धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत क्या हुई थी? तो सोलहवीं शताब्दी में हुई थी, तो इसको भी याद रखिएगा। और ये जो आपका चौदह से, ये जो आपका है पुनर्जागरण चौदहवें से सोलहवें के बीच में हुआ था, तो इसको भी याद रखिएगा आप, सोलहवीं के बीच में हुआ था पुनर्जागरण आपका, सोलहवीं से चौदहवीं से सोलहवीं शताब्दी के बीच में हुआ था, इसको भी याद रखना है आपको। आगे हम चलते हैं, ये देखिए खत्म होने वाला है दोस्तों। अब धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत सोलहवीं सदी में हुई थी। धर्म सुधार आंदोलन का प्रवर्तक मार्टिन लूथर था, जो जर्मन का निवासी रहने वाला था या निवासी था। तो मार्टिन लूथर जो है धर्म सुधार आंदोलन के प्रवर्तक माने जाते हैं, जनक माने जाते हैं मार्टिन लूथर, जो जर्मनी के निवासी थे। इसने बाइबिल का अनुवाद जर्मन भाषा में किया था। तो बाइबिल का अनुवाद जर्मन भाषा में किसने किया था? तो आंसर हो जाएगा मार्टिन लूथर ने किया था। बाइबिल का अनुवाद जर्मन भाषा में किसने किया था? तो मार्टिन लूथर ने किया था। धर्म सुधार आंदोलन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो इंग्लैंड से हुई थी, ये याद रखिएगा। और आपका पुनर्जागरण इटली से। धर्म सुधार कहाँ? तो इंग्लैंड से, पुनर्जागरण इटली से, इसको याद रखिएगा। जॉन विकलिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है। तो जॉन विक विकलिफ को धर्म सुधार आंदोलन का प्रातःकालीन तारा कहा जाता है। जो इसके अनुयायी थे उनको लोलार्ड्स कहते हैं, लोलार्ड्स कहते कहलाते हैं। जो इनके अनुयायी हैं वो क्या कहलाते हैं? लोलार्ड्स कहलाते हैं।
और अमेरिका की खोज किसने की थी? तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने की थी। तो क्रिस्टोफर कोलंबस ने क्या की थी? अमेरिका की खोज की थी। अमेरिगो जो था, अमेरिगो वेस्पुसी, वेस्पुसी जो था इटली का रहने वाला था, के नाम पर अमेरिका का नाम अमेरिका पड़ा था। अमेरिका का नाम क्या पड़ा था? अमेरिका पड़ा था, वो अमेरिगो के नाम पे पड़ा था। प्रशांत महासागर का नामकरण स्पेन के जो निवासी थे मैगलन ने किया था। तो प्रशांत महासागर का नामकरण किसने किया था? एक स्पेन के निवासी थे जिनका नाम था मैगलन, उन्होंने प्रशांत महासागर का नामकरण किया था। आगे है, समुद्री मार्ग में से संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाने वाला प्रथम व्यक्ति कौन है? तो मैगलन ही है। तो मैगलन दो चीज़ों ने किया है, वो समुद्री मार्ग से समू-, संपूर्ण विश्व का चक्कर लगाए हैं और इसके बाद उन्होंने प्रशांत महासागर का नाम भी रखा है। तो वो कहाँ के थे? तो स्पेन के थे। तो इतना आप बातों को याद रख लीजिएगा दोस्तों। ये रहा आपका छोटा सा वीडियो। उम्मीद करेंगे वीडियो पसंद आई होगा तो लाइक कर लीजिएगा, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार साथियों।